नमस्कार दोस्तों, मैं आप लोगों को एक ऐसी चमत्कारी तांत्रिक औषधि के बारे में बताने जा रहा हूं जिसके बारे में सुनकर के आप लोग हैरान हो जाओगे। जी हाँ दोस्तों, इस चमत्कारी औषधि का नाम है vajradanti. Vajradanti एक ऐसी चमत्कारी तांत्रिक औषधि है, यदि आपने इसका प्रयोग सही प्रकार से कर लिया और इसके सारे प्रयोग करने के विधि विधान जान लिए तो मित्रों, इस दिव्य तांत्रिक औषधि की सहायता से आप लोग आसानी से अदृश्य हो सकते हो तथा शरीर को रोग मुक्त बना सकते हो तथा शरीर को लोहे की भांति मजबूत बना सकते हो और आप सबसे ज़्यादा साल तक जियोगे, आप 400 साल तक जियोगे इस चमत्कारी औषधि का सेवन करके। परंतु इसका प्रयोग कैसे करना है, यह चमत्कारी तांत्रिक औषधि कैसे काम करेगी, पूरी जानकारी दूंगा अपने इस वीडियो में। तो आप सभी से अनुरोध है कि इस वीडियो को पूरा और अंत तक, आखिरी तक देखिएगा, तभी आपके समझ में आएगा, अन्यथा कुछ समझ में नहीं आएगा। Vajradanti एक ऐसी दिव्य चमत्कारी tantrik vanaspati है जिसके बारे में तांत्रिक शास्त्रों में महत्वपूर्ण दिव्य शक्तिशाली जानकारी दी गई है, जो आपके जीवन की दिशा और दशा दोनों बदल देगी। और इसके आयुर्वेदिक फायदे भी हैरान कर देने वाले हैं, वो भी मैं साथ में बताऊंगा, जिनको आप प्रयोग में ला करके अपना जीवन धन्य कर सकते हो। दोस्तों, ये ऐसी वनस्पतियां हैं जो आपको कोई नहीं बताएगा। और दोस्तों, हम अपने चैनल के माध्यम से ऐसी ही रहस्यमयी तांत्रिक औषधियां तथा रहस्यमयी तांत्रिक अन्य साधनाएं, तांत्रिक दिव्य कई प्रकार की रहस्यमयी जानकारियां, सोना सोना और चांदी बनाने के प्रयोग तथा बहुत सारे मायावी तांत्रिक जादुई शक्तियों के बारे में जानकारी देते रहते हैं। तो दोस्तों, अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं आप सभी को ऐसी ही रहस्यमयी दिव्य चमत्कारी तांत्रिक जानकारी देता रहूं, जो ज्योतिषी से संबंधित हों, जो तांत्रिक से संबंधित हों, जो जो दोस्तों आपके राशिफल से संबंधित हों, जो आपके जीवन में हमेशा जो है कोई ना कोई बदलाव लेकर के आए, कोई ना कोई खुशहाली लेकर के आए, अगर आप ऐसी जानकारी चाहते हैं तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी को भी सही प्रकार से दबा लीजिए, क्योंकि हम अप-, अपने चैनल के माध्यम से ऐसी ही रहस्यमयी जानकारी लाते रहते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आप लोग हमारे चैनल को सही प्रकार से सब्सक्राइब करते हैं, घंटी को भी सही प्रकार से दबाते हैं और ऐसी जानकारी पाने के लिए आप हमारी वीडियो को लाइक करते हैं, तो दोस्तों भविष्य में जो भी हम नई जानकारी लेकर के आएंगे आपको वह समय पर मिल जाएगी, वो एकदम फ्री। और दोस्तों, जब भी हम कोई नई जानकारी लाएं, ज-, जब भी हम कोई नई जानकारी लाएंगे उसका संकेत आपको तत्काल मिल जाएगा।
मित्रों, vajradanti कोई साधारण वनस्पति नहीं है। जी हाँ, तो दोस्तों चलिए हम बताते हैं इसका प्रयोग कैसे करना है। दोस्तों, पृथ्वी में जीवन प्रदान करने वाली सज्जनों की भाग्य पुंज स्वरूपा औषधि vajradanti कहलाती है। दोस्तों, यह प्रथम आषाढ़ के समय में, यानी दोस्तों जुलाई में है, आषाढ़ के समय में यह दोस्तों फलों से लद जाती है। इसको आप पहचान सकते हैं और आपको वीडियो में फोटो दिख रही होगी, अच्छी प्रकार से इसको पहचान लीजिए, ठीक है। इसका अगर छिलका और चर्म, यानी इसका छिलका, इस पेड़ का छिलका और मुख में धारण करें, यानी ये जो vajradanti का पौधा है इसका जो छिलका है अगर आप मुंह में धारण करेंगे इक्कीस दिन तक, तो इस प्रकार धारण करने से दोस्तों आपके दांत कभी नहीं गिरेंगे। जी हाँ दोस्तों, आपके दांत कभी ज़िंदगी में नहीं गिरेंगे, आपके दांत मजबूत हो जाएंगे। कीड़े लगे होंगे तो सारे कीड़े मर जाएंगे और आपके दांत इतने मजबूत हो जाएंगे कि आप आसानी से अपने दांत से अखरोट फोड़ सकते हो तथा अपने अपने दांत से दोस्तों आप जो है तांबे की तार काट सकते हो तथा अपने दांतों से दोस्तों आप जो आसानी से जो कुछ हद तक कठोर चीज़ें उनको तोड़ सकते हो। इतने मजबूत आपके दांत हो जाएंगे और गिरेंगे नहीं। इतनी चमत्कारी है ये vajradanti औषधि। और दोस्तों इसके इसके मूल से सिद्ध दूध को पीने से दोस्तों, यानी इसकी जड़ से, vajradanti की जड़ से एक विशेष प्रकार का दूध निकलता है जिसको पीने से वीर की वृद्धि होती है, शुक्राणु की वृद्धि होती है और दोस्तों आपके बाल सर के घने मजबूत और जो है लंबे समय तक टिकने वाले बनते हैं और आपके जो है शुक्र वृद्धि होती है और आपके शरीर में जो शीघ्र पतन की समस्या होती है, जितने भी प्रकार के या फालतू के रोग दोष है सब नष्ट हो जाते हैं। इतनी चमत्कारी औषधि है दोस्तों। ये औषधि आपके शरीर का कायाकल्प कर देगी, आपके जीवन को एक नई दिशा देगी और दोस्तों आप इस औषधि के प्रयोग से हमेशा जो है खुश रहोगे। दोस्तों आप भी कहोगे कि कैसी दिव्य चमत्कारी जानकारी मिली है कि आपका जीवन बढ़िया सुगंधमय हो जाएगा। तो दोस्तों इस औषधि का प्रयोग करिए और 21 दिन तक सेवन करने से मनुष्य सभी रोगों से मुक्त हो जाता है और तीन मास तक सेवन करने से मंडल से इच्छा अनुसार रूप धारण करने वाला अदृश्य हो सकता है। जी हाँ दोस्तों, अगर आप इसके इसके जड़ का दूध को पहले आपको सिद्ध करना पड़ेगा और वो मंत्र कौन सा है वो मंत्र भी मैं दे दूंगा। ये vajradanti औषधि ये तब तक नहीं काम करेगी जब तक आप इसको मंत्र से अभिमंत्रित नहीं करोगे। जी हाँ, तो इसको प्राप्त कैसे करना है ये भी बताऊंगा, ठीक है। तो दोस्तों आपको क्या करना है कि आप चाहते हो कि ये ये औषधि काम करे और दोस्तों सही से आपको लाभ मिले, तो दोस्तों ये तभी ये औषधि आपको लाभ लाभ देगी, तभी फायदा पहुंचाएगी जब आप इसकी सारी विधियों को, सारी विधि विधान को ध्यान से करोगे और कोई गलती नहीं करोगे, तभी ये काम करेगी, अन्यथा काम नहीं करेगी, क्योंकि ये बहुत ही चमत्कारी औषधि है। ठीक है दोस्तों, तो आपको क्या करना है कि दोस्तों जो है 21 दिन तक सेवन करने से, जी हाँ दोस्तों, आपको क्या करना है कि इसके vajradanti के पौधे को खोजना है जहाँ पर भी लगा हो, और आपको बुधवार या अमावस की काली रात या कोई भी शुभ दिन हो, या पूर्णिमा की रात हो, या फिर जो है दोस्तों कोई भी समय आता हो, कोई भी समय हो, शनिवार हो, बुधवार हो, ठीक है, रविवार हो, इस दिन आपको क्या करना है, एक दिन पहले तो दोस्तों आपको क्या करना है, शनिवार को शाम के टाइम, शाम के समय निमंत्रण दे करके आना है। और जो है दोस्तों आपको जो है एक मंत्र बोलना है। जी हाँ दोस्तों, वह मंत्र बहुत ज़्यादा चमत्कारी मंत्र है। मंत्र है, ध्यान से सुनिए। ओम अमृते अमृत प्रभे सर्वसिद्धेश्वरी अमृत प्रभे स्वाहा। जी हाँ दोस्तों, इस मंत्र का जाप करना है। केवल और केवल कितने बार? सात बार मंत्र का जाप करना है, ठीक है। जब आप इसको शनिवार के दिन शाम के समय निमंत्रण दोगे, ठीक है, जब सूरज डूबने के बाद, और चप्पल इसके पास पहन के ना जाएं, ठीक है। इस, इसके पास जाना, जल अर्पित करना, धूप दीप दिखाना, प्रणाम करना, और इसको बोलना आपका निमंत्रण है, जो भी मेरा, जो भी मेरी कामना उसको सिद्ध करें, चमत्कारी औषधि। इसके बाद दोस्तों आपको फिर रविवार को जाना सुबह सुबह ब्रह्म मुहूर्त में चार बजे, चार बजे से लेकर के पाँच बजे के बीच में, ठीक है, जाना है आपको। और फिर जो है दोस्तों आपको जाना, इसको प्रणाम करना है, फिर दोबारा से आपको इस मंत्र का सात बार जाप करना है, ठीक है। और इसके बाद आपको जो है एक झटके में vajradanti के पौधे को उखाड़ लेना है, ठीक है। और दोस्तों उखाड़ने के बाद आपको एक झटके में उखाड़ लेना है और उसके जड़ से दूध निकालना है विशेष प्रकार का, ठीक है। और दोस्तों आपको ऐसे ही ऐसे ही लगातार इक्कीस दिन तक इसके जड़ के दूध का सेवन करने से, जी हाँ दोस्तों, सेवन करना है सिद्ध किए हुए जड़ से। एक एक पौधे से कामना बने तो कई पौधों को भी दोस्तों इसी इसी क्रिया से ही आपको प्राप्त करना है, ठीक है। फिर इक्कीस दिन तक इसकी जड़ का, जड़ के दूध का सेवन आपको जो है करना है। जी हाँ दोस्तों, और आप देखेंगे कैसे करना है इसका, जो जो इसके जितनी मात्रा में निकलेगा, एक से दो मा, एक से दो चम्मच की मात्रा में इसका जो दूध निकले उसका सेवन करना है, ठीक है। सेवन करने से दोस्तों आप सभी रोगों से तो छुट छुटकारा पा ही जाओगे। और दोस्तों तीन मास तक सेवन करने से आप दोस्तों अपनी मंडल से या यानी आप अपने मन से इच्छा अनुसार तुम रूप बदल सकते हो। जी हाँ, आप इंसान, आप जो जो भी मन में इच्छा करोगे, ये औषधि आपको इतना चमत्कारी बना देगी, आपके अंदर की शक्तियों को जगा देगी कि दोस्तों आप जो भी सोचोगे ना कि आप सोचोगे ना कि मैं जो है मैं एक पक्षी बन जाऊँ तो आप पक्षी बन जाओगे। आप सोचोगे ना कि जो है ना मैं मैं एक जो है ना एक जो है पशु बन जाऊँ तो तुम पशु बन जाओगे। तुम सोचोगे ना कि मैं जो है ना आ, मैं उड़ने वाला इंसान बन जाऊँ तो आप वो भी बन जाओगे। तुम सोचोगे ना कि मतलब ना कि मतलब तुम कोई भी रूप बदल सकते हो, अपने फैमिली तक का रूप बदल सकते हो। ये औषधि इतनी चमत्कारी है। और इसके बाद दोस्तों इच्छा अनुसार रूप धारण करने वाला आप बन सकते हो और आप इच्छा के अनुसार अपने अदृश्य हो सकते हो। जी हाँ, यह औषधि आपके अंदर की जो जो सोई हुई शक्तियाँ होती है उसको उनको जगा देती है। आप आप मन में अब मन में इच्छा बनाओ कि मैं अदृश्य हो जाऊँ तो आप अदृश्य हो जाओगे, ठीक है दोस्तों। लेकिन इसका प्रयोग करने से पहले आपको उस मंत्र को जाप करके इस औषधि को सिद्ध करना पड़ेगा, तभी ये औषधि काम करेगी, ठीक है। और जब आप इसका प्रयोग करोगे ना, प्रयोग करने से पहले भी इसको धूप दीप देना है और इस और उस मंत्र का जाप करना जो मैंने मंत्र बताया है, ठीक है। और वीडियो में भी उस मंत्र को मैं आपको दे दूंगा, ठीक है। और दोस्तों आप देखेंगे कि दोस्तों आप जो है इक्कीस दिन से लेकर के तीन मास तक सेवन करने से, यानी यानी कि तीन मास तक सेवन करने से आपके अंदर अद्भुत चमत्कारी शक्तियां आ जाएंगी, आप दिव्य पुरुष बन जाओगे, इतनी चमत्कारी है। और इसके बाद दोस्तों अगर आप इसके आगे भी इसका लाभ लेना चाहते हैं तो आप दोस्तों छः मास तक सेवन करने से आप आपके जो शत्रु हैं, शत्रु का बाणासुर, जी हाँ दोस्तों, जो शत्रु का जो बाण समूह है वो नष्ट होता है, आपके समस्त शत्रुओं का नाश होता है। जी हाँ दोस्तों। और दोस्तों आप जो है मतलब बहुत लंबे समय तक जिंदा रहते हो, आप 400 साल तक जिंदा रहते हो इसके सेवन से। अगर आप इसका छः महीने तक यानी कि छः मास तक अगर इसका आप सेवन करते हो तो दोस्तों आप जो है इसकी जड़ का चूर्ण बना करके गाय के गाय के दूध में एक गिलास रोज सेवन करते हो तो दोस्तों आप जो है 400 साल तक जिंदा रहोगे। जी हाँ दोस्तों, चार साल चार सौ साल से ऊपर तक जिंदा रहोगे। और दोस्तों इसको यह मृत संजीवनी करने वाली है। और दोस्तों इसके रस में पारद मिश्रित कर वज्र डालकर मूसा में दमन देने से वज्र में मृत हो जाता है। और अगर आप और और यदि आप जो है जो है इसके इसके वज्र को यानी कि इसके इसका जो इस इसका जो जो इसका जो भस्म है, अगर आप इसको जो है किसी तांबे में डाल देते हो, तांबा तत्काल सोना बन जाता है और आप उस तांबे को जो है सोना बनाकर बेच सकते हो। vajradanti का फल जो मनुष्य मुख में मुख में रखता है उससे बेग स्तंभ होता है। जी हाँ दोस्तों, कहने का अर्थ है कि वो जब भी अपनी पत्नी या प्रेम के साथ संबंध बनाने जाता है तो उसका जो उसकी जो स्टेमिना शक्ति है, जो उसकी बाजीकरण की शक्ति है, वो जल्दी बिस्तर पे हार नहीं मानता और लंबे समय तक वो चलता है। इतनी चमत्कारी औषधि है दोस्तों। इसके इसके फूल के ओट में अपने शरीर को, जी हाँ दोस्तों, अगर आप अगर मान लीजिए अगर आप इस आपके पास अगर एक फूल है और आप इस इसके फूल के पीछे अगर छुपोगे ना, छुप करके दोस्तों अपने शरीर को छिपा करके आप आकाशचारी, जी हाँ दोस्तों, आप इसके फूलों का लेप बना सकते हो और पूरे शरीर में लगा लोगे ना तो दोस्तों अगर आप आकाश की तरफ देखोगे तो आपको जो है दोस्तों आपको बहुत सारे देवी देवता दिखेंगे, हाँ, मतलब विमान में उड़ते हुए दूसरे दुनिया के लोग दिखेंगे आपको विमानों में उड़ते हुए दोस्तों। और दोस्तों तिल पुष्प का रस एक पृष्ठ और धर्मार्गव का रस एक पृष्ठ और निशा पुष्प का रस एक पृष्ठ, इन तीनों रसों से पकाए तेल का सात दिन तक जो है अगर अभ्यंग करने से सुंदर और जो है चिकन नील और अत्यंत लंबा संपूर्ण स्त्रियों के मन को वश में करने वाला आप दिव्य काम देव के समान पुरुष बन सकते हो। दोस्तों इनमें से कुछ औषधियां हैं जो मिल जाती हैं, परंतु कुछ ऐसी औषधियां हैं जो बहुत मुश्किल से मिलती हैं और मिलती भी हैं तो वो बहुत ही ज़्यादा जो है दुर्लभ होती हैं और उनको पहाड़ियों में मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, हिमालय तथा राजस्थान की पहाड़ियों में ही खोजना पड़ता है। वहीं वहीं पर ये दिव्य औषधियाँ मिलती हैं, तभी आप जो है इनसे लाभ ले सकते हो तगड़ा वाला, अगर ये औषधियाँ आपको मिलती हैं तो। दोस्तों, यह जो है प्राचीन काल के प्रयोग है जो मैंने आपको बता दिया है। यह मैंने आपको जानकारी के उद्देश्य से बताया है। आप आप इससे लाभ होते हैं तो दोस्तों जो है हमारा वीडियो बनाने का मकसद पूरा हो जाएगा। आप इससे लाभ लीजिए। उम्मीद करता हूँ आने वाले टाइम में आपको जो है हम जो है ऐसी ही जानकारी जो है से अवगत करवाते रहेंगे और ऐसी जानकारी पाने के लिए आप सभी हमसे जुड़े रहें। धन्यवाद। कोई अगर हमसे गलती हो तो क्षमा करें मित्रों।